शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। कोरोना वायरस खत्म हो यह हर किसी की आंतरिक इच्छा है और इसीलिए वायरस के समूल उच्चाटन के लिए खासकर वायरोलॉजी में कार्यरत वैज्ञानिक हर संभव प्रयासरत है। भारतीय धर्मशास्त्रों में रुचि रखने वाले nagpur की बेटी शंखध्वनि कर इस वायरस का अंत हो, इसलिए रोज सुबह शाम सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय साधना कर रही है। nagpur की इस बेटी का नाम है हंसाबेन पागढाल। वैसे तो ये सौराष्ट्र की बेटी पर शादी कर nagpur पहुंची और यही की हो गई। हंसाबेन कहती है, भारतीय शास्त्रों में शंखध्वनि का महत्व है और यह मान्यता भी है कि शंखध्वनि से सकारात्मक ऊर्जा के साथ सूक्ष्म जंतुओं का नाश भी होता है। ऋषि मुनियों ने बताया, धर्मशास्त्रों पर मेरी श्रद्धा है, इसीलिए रोज सुबह शाम सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय चारों दिशाओं की ओर मुंह कर शंखध्वनि कर साधना करती हूँ। सभी का मंगल हो और इस आपदा से सभी बचे, ऐसी प्रार्थना कर मेरा यह कार्य शुरू है। शंखध्वनि के साथ कोरोना वायरस का संबंध है या नहीं, यह अब चर्चा एवं विवाद का विषय जरूर हो सकता है, पर हंसाबेन जैसे अनेकानेक बहन भाई सज्जनों की दृढ़ता एक दिन जरूर कोरोना वायरस को परास्त करेगी। शंखध्वनि के साथ कोरोना वायरस का संबंध है या नहीं, यह अब चर्चा एवं विवाद का विषय जरूर हो सकता है, पर हंसाबेन जैसे अनेकानेक बहन भाई सज्जनों की दृढ़ता ही एक दिन जरूर कोरोना वायरस को परास्त करेगी। यही इस शंखध्वनि का शुभ संदेश है।
ये बिल्कुल सही कहा गया है शास्त्रों में कि शंख ध्वनि जहाँ जहाँ तक उनकी आवाज़ पहुँचती है वहाँ के जो सूक्ष्म ते सूक्ष्म जीवाणु होते हैं उनका नाश होता है। जिस तरह से बैक्टीरिया होता है तो इस तरह से ये भी सूक्ष्म ते सूक्ष्म नाश हो जाता है जीवाणुओं का, और जो हमारे मनुष्य आत्माओं के लिए बहुत फायदेमंद है उनका नाश होना। जो वो कभी-कभी ये करती थी कि सुनती थी मेरी आवाज़ ग्रुप में जाके मैं बजाती थी तो, तो फिर वो लोग भी मुझे कहते थे कि हमको भी सिखाओ, तो मैंने ऐसे दो चार महिलाओं को मैंने सिखाया कि भाई हाँ ठीक है, इस तरह से बजाना होता है, इसमें कोई ज़्यादा मतलब हार्ड नहीं है, प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है शंख ध्वनि करना।